नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से malva ki kheti यूट्यूब चैनल पे। किसान साथियों, सोयाबीन फसल की अवधि की बात करें तो अधिकतम क्षेत्र में यह अवधि पैंतालीस से पचपन साठ दिन की अवस्था में है और इस समय हमारी सोयाबीन की फसल विभिन्न वेराइटियों में विभिन्न चरणों में है, या यूँ कहें कि जो शीघ्र पकने वाली वेराइटियाँ हैं उनमें फलियाँ बन रही हैं और जहाँ पर शीघ्र बुआई हुई थी वहाँ पर दाने बनने लगे। वहीं यदि लेट वेराइटियों की बात करें जो देर से पकती है, सौ दिन के आसपास का समय लेती, उन वेराइटियों में भी फूलों की भरमार है और जहाँ पर शीघ्र बुआई हुई थी किसान साथियों वहाँ पर उनके कर भी बनने लगे हैं। और किसान साथियों, इस समय हमारी फसल बहुत ही नाजुक मोड़ पे होती है। जितना भी खर्चा अभी हमने इसमें किया है, थोड़ी सी गलती यदि हम कर देते हैं तो काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकता है। नुकसान ये हो सकता है साथियों कि आपके खेत में यदि कीटों का अटैक भयंकर रूप से हो जाए या आपकी फसल रोगग्रस्त हो जाए तो आपको काफ़ी नुकसान हो सकता है, बनी बनाई हुई फसल भी जा सकती है। इसलिए सेंसिटिव अवस्था है, आपको अपनी फसल की दैनिक मॉनिटरिंग करनी है और अपनी फसल की समस्या के हिसाब से ही उसमें ट्रीटमेंट करना है। आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं कि जो शीघ्र पकने वाली वेराइटियाँ हैं जो पिचासी से नब्बे दिन का समय लेती हैं, उनमें इस समय कौन कौन सी समस्याएं आती हैं और उन समस्याओं को हम कैसे दूर कर सकते हैं। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो आप आखिर तक जरूर देखिएगा। किसान साथियों, यह जो अवस्था है यानी जब फलियां बन रही हैं या फूल से फली बनने का प्रोसेसिंग चल रहा है या जब फली में दाना भर रहा है, इस समय यदि कीटों का अटैक हमारी फसल में हो जाए तब भी हमें काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकता है। साथ ही यदि फंगस का भी अटैक हो जाए जिसके कारण भी हमारी फसल है वो शीघ्र पक जाएगी, रोगग्रस्त हो जाएगी। तो इसलिए हमें फंगिसाइड के साथ इंसेक्टिसाइड का भी प्रयोग करना है और एक ऐसे इंसेक्टिसाइड या ऐसे फंगिसाइड का प्रयोग करना है जो हमें लंबे समय तक रिजल्ट दे और हमारी फसल की पूरी तरह से केयर करे। तो किसान साथियों, यदि कीटों की बात करें तो इस समय आपके खेत में दो प्रकार के कीट सक्रिय होंगे, विभिन्न प्रकार की इलिया होगी और उसके साथ साथ किसान साथियों रस चूसने वाले कीट जिसमें सफ़ेद मक्खी, सफ़ेद मच्छर और हरे मच्छर शामिल होंगे। इसलिए हमें एक दवाई का ऐसा कॉम्बिनेशन बनाना है जो कि दोनों प्रकार के कीटों को मार डाले। किसान साथियों, तो सबसे पहले हम रस चूसक कीटों की बात करें तो यदि आपने पूर्व में सोलोमन या अलिका का प्रयोग कर लिया है या इन दोनों का प्रयोग कर लिया है तो आप इसकी जगह प्रोपेनोपास या प्रोपेनोपास साइपरमेथिन का जो कॉम्बिनेशन आता है वो ले सकते हैं। इन तीनों दवाइयों में से आपको एक लेना है, लेकिन ध्यान रखिए कि आपने वो दवाई पूर्व में ना ली हो। इसके बाद किसान साथियों, इलियों की बात करें कि विभिन्न प्रकार की इलियों के लिए कौन सी दवाई अच्छी है, तो सबसे ज़्यादा किसानों की फेवरेट है इमामेक्टिन बेंजोइट, जो कि अच्छे बजट में भी उपलब्ध हो जाती हैं और रिजल्ट भी अच्छा देती है। मौसम यदि सही रहता है किसान साथियों तो पंद्रह से बीस दिन तक का आपको इस दवाई का रिजल्ट मिल जाता है। ये भी दो फार्मूलेशन में आती है, पाँच परसेंट एच डी फार्मूलेशन जिसमें आप दानेदार मिलती है जिसे आप सेव वाली के नाम से जानते हैं, और एक और आता है इसका लिक्विड फार्मूलेशन, आपको जैसी अवेलेबल हो जाए आप वो ले सकते हैं, रिजल्ट दोनों के सेम है।
यदि किसान साथियों आपने इमामेक्टिन का प्रयोग कर लिया है तो इसकी जगह आपको दूसरा टेक्निकल लेना पड़ेगा और वो है किसान साथियों कोरोजन वाला फार्मूला, जिसे आप क्लोर एंट्रोनिप्रोल के नाम से जानते हैं। किसी भी कंपनी का ले सकते हैं जिस पे आपको ट्रस्ट हो। और यदि किसान साथियों आप दोनों कीटों के लिए पूर्व मिश्रित कीटनाशक का प्रयोग करना चाहें तो आप यहाँ पर एम्प्लीगो जो दवाई आती है उसका प्रयोग कर सकते हैं। उसमें क्लोर एंट्रोनिप्रोल प्लस लेमड़ा साइहेलोथ्रिन आती है, जो दोनों प्रकार के कीटों पर नियंत्रण देती है, यानी चूसने वाले कीटों पर भी अच्छा नियंत्रण देती है, साथ ही साथ आपकी फसल की फलियाँ और फूलों को खाने वाली इल्लियों पर भी अच्छा नियंत्रण देती है। तो जैसी समस्या आपको अपने खेत में लग रही है उसी हिसाब से इन दवाइयों का प्रयोग कर सकते हैं। और किसान साथियों यदि आप एम्प्लीगो प्रयोग करना चाहें या आप कोरोजन प्रयोग करना चाहें या आप इमामेक्टिन बेंजोइट प्रयोग करना चाहें तो इनके साथ एक दवाई क्रॉस और ले लीजिएगा, खास करके रस चूसक कीटों के लिए, ताकि आपके सभी प्रकार की कीटों की समस्या समाप्त हो जाए। और ये जब कॉम्बिनेशन बनाएंगे किसान साथियों, यदि मौसम सही रहता है तो कम से कम पंद्रह से बीस दिन की अवस्था आपकी फसल की निकल जाएगी। और जब यह अवस्था निकल जाएगी तब फलियों में कड़ापन आ जाएगा और इल्लियाँ फिर आपकी सोयाबीन की फलियों को खा नहीं पाएगी। तो एक ऐसा उपाय है जो कि आपकी फसल की इस अवस्था में जब आप पचास से साठ दिन के आसपास चल रही हैं, पैंतालीस दिन के आसपास है, तो इस समय यदि आप ये स्प्रे करते हैं तो यह आपकी सोयाबीन की फसल में लास्ट स्प्रे होगा। और किसान साथियों यदि फंगस का अटैक आपको दिख रहा है या आपके क्षेत्र में फंगस का अटैक हर वर्ष होता है, तब आप अच्छा सा फंगिसाइड भी ले सकते हैं। चाहे तो आप बी एस एफ का प्रायक्सर ले सकते हैं या आप ले किसान साथियों सुमिटोमो कंपनी का स्वाधीन, क्योंकि प्राक्सर काफ़ी महंगा है और सोयाबीन की फसल इतना आर्थिक लाभ देने वाले नहीं है, तो आप मेरे हिसाब से स्वाधीन जो जिसमें टेबुकोनाजोल प्लस सल्फर आता है इसका भी प्रयोग कर लेंगे तो भी आपको बेहतर रिजल्ट मिलेंगे। यदि लेकिन फंगस अधिक मात्रा में है तब आप हैवी मेलिकल यानी कि प्राक्सर की ओर ही जाना चाहिए। बहुत सारे किसान भाई इसको ले नहीं पाते हैं क्योंकि इसका बजट काफ़ी ज़्यादा है या ये काफ़ी महंगा है, तो आप स्वाधीन भी ले सकते हैं किसान साथियों, ये भी बहुत ही अच्छा फंगिसाइड है। तो इस प्रकार से हम अपनी फसल में ये लास्ट स्प्रे कर लें इन अर्ली वेराइटियों में, तो किसान साथियों फिर हमें कोई स्प्रे करने की शायद ही ज़रूरत पड़े। और दवाइयों का रिजल्ट किसान साथियों मौसम के ऊपर डिपेंड करता है। यदि मौसम बिल्कुल सही रहा तो इसके बाद आपको शायद कोई स्प्रे करना पड़े, क्योंकि जब आपकी पैंतालीस से पचास दिन के आसपास की फसल है तो ये दवाइयाँ यदि बीस दिन भी रिजल्ट देती हैं तो सत्तर दिन तक आपकी फसल की केयर हो जाती है। और आप जानते हैं कि पचासी से नब्बे दिन में तो सोयाबीन ही पक जाती है, उसके बाद कोई समस्या आने वाली है नहीं, तो आप ये स्प्रे कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ किसान साथियों ये जानकारी आपको पसंद आएगी। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसे अन्य किसान साथियों के साथ शेयर कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की कोई समस्या है तो आप कमेंट पर मेंशन कर सकते हैं। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए किसान साथियों ख्याल रखिएगा आप अपना, अपने परिवार का, अपने पशुधन का और अपनी फसलों का। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।